हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आ, बहुत सारे लोगों को जब प्रोटीन की ज़रूरत होती है और जब प्रोटीन डॉक्टर कहता है कि भाई आप अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन और कैल्शियम लो, तो बहुत सारे लोगों का ये आंसर होता है कि वो नॉन वेज नहीं खाना चाहते या वो पनीर नहीं खाना चाहते या नहीं खा सकते, या फिर उनको प्रॉब्लम होता है या डाइजेशन में कोई इशू हो सकता है या उनका कोई कल्चरल या स्पिरिचुअल पार्ट उससे जुड़ा हुआ हो सकता है। तो अब क्या है हमारे पास ऐसा प्रोटीन के लिए और कैल्शियम के लिए कि जो उसको कंपनसेट कर सके, उसकी डेफिशिएंसी को पूरा कर सके। और सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट ये है कि बहुत सारी बीमारियों में जब तक आपको अच्छा न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा तो आपकी रिकवरी बहुत स्लो होगी और कई बार ये देखा जाता है कि आप कम्प्लीटली हेल्दी नहीं हो पाते। एक ट्रीटमेंट पूरा हो जाता है, पूरा इलाज हो जाता है, लेकिन आपके पास एनर्जी नहीं होती, आप एक्टिव नहीं फील करते, आप एनर्जेटिक फील नहीं करते और आपकी हेल्थ काफ़ी डिटोरेट करती रहती है। तो इसको कैसे समझने की ज़रूरत है। एग्ज़ाम्पल के लिए आपको यदि ट्यूबरक्लोसिस है या आपको कोई ब्लड की कोई बीमारी है, एनीमिया है, आपको आर्थराइटिस है, इवन आपको थायराइड है या फिर आपको कोई इन्फेक्शन है, तो आपको अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन और कैल्शियम चाहिए along with the minerals and the vitamins. यदि वो आपको नहीं मिलेगा तो आपका जो हीलिंग है वो बहुत स्लो होगा और आप अच्छे से कम्प्लीटली हील नहीं कर पाएंगे, कम्प्लीटली आप रिकवर नहीं कर पाएंगे। क्लिनिकली यदि देखें हम तो आपकी अच्छी फूड और अच्छा न्यूट्रिशन आपका 50% ऑफ द ट्रीटमेंट का हिस्सा है। यदि वो न्यूट्रिशन ठीक नहीं होगा तो आप एक ट्रीटमेंट के बाद, एक ड्यूरेशन के बाद भी कम्प्लीटली ठीक नहीं होंगे और आप अच्छा महसूस नहीं करेंगे। तो मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि आ, हमारे पास एक बहुत ही नेचुरल अच्छा ऑप्शन है जो फ्रीली अवेलेबल है। हम कटहल के बारे में बात कर रहे हैं, हम जायफल के बारे में बात कर रहे हैं। कटहल एक बहुत अच्छा वेजिटेबल्स भी है और फ्रूट्स भी है और कटहल के अंदर बहुत अच्छा न्यूट्रिशन वैल्यू है। तो सबसे पहले मैं कटहल की न्यूट्रिशन वैल्यू की बात करूंगा। बहुत अच्छा न्यूट्रिशन देता है जिसमें FIBER देता है, सॉल्युबल और इनसॉल्युबल यानी दोनों टाइप के FIBER हैं, अच्छी क्वालिटी का FIBER है। विटामिन ए है, vitamin C है जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है और हमारे Vitamins की डेफिशिएंसी को ठीक करता है। उसके बाद आयरन है, कैल्शियम है, प्रोटीन है। ये प्रोटीन और कैल्शियम के अच्छा सोर्स होने के साथ साथ potassium, जिंक भी है, जिसके कारण आपकी न केवल इम्यूनिटी अच्छी रहती है बल्कि बॉडी का ओवरऑल जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो बहुत अच्छा रहता है। तो कटहल की ये तो एक न्यूट्रिशनल वैल्यू रही। अब बात ये आती है कि कटहल आ, कौन से लोग खा सकते हैं, कौन से लोग नहीं खा सकते। सभी लोग कटहल खा सकते हैं और आपको ब्लड प्रेशर हो या फिर आप डायबिटिक हो या आपको कोई और, और प्रॉब्लम हो तो आप कटहल ज़रूर खाएं। और कटहल से बहुत ज़्यादा आपको शुगर नहीं बढ़ता है, नॉर्मल उसका जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, नॉर्मल कार्बोहाइड्रेट उससे मिलता है, बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है उसका न्यूट्रिशनल पार्ट है कि बहुत अच्छा न्यूट्रिशन उससे आपको मिलता है। कैल्शियम और <clears throat> आयरन का और प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है और उसके साथ साथ आपको एक अच्छी न्यूट्रिशनल वैल्यू देता है। बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में कटहल मिल जाता है और कटहल की आप सब्ज़ी बना सकते हैं और कटहल के जो बीज हैं आप उसको सुखा के पाउडर फॉर्म में भी आप उसको ले सकते हैं। तो दोनों ही सोर्स हैं उसके। और कच्चा कटहल है तो आप उसकी सब्ज़ी बनाएं और कटहल यदि पक गया है तो आप उसको एज ए फ्रूट्स भी खा सकते हैं। कटहल की सब्ज़ी और कटहल का स्नैक्स और हलवा, ये बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे प्रोडक्ट आप कटहल से बना सकते हैं। लेकिन मेक श्योर करें कि कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं वन टू टू परसेंट जिनको कि कटहल से कोई रिएक्शंस होता है, डाइजेशन नहीं होता है या एलर्जी होती है, तो वो लोग कटहल ना खाएं। बट कॉमनली बात यह है कि जो क्लिनिकली साइंस बताती है हमें और जो आयुर्वेद बताता है, कटहल एक बहुत अच्छा फ्रूट्स है, वेजिटेबल्स भी है, उसमें फाइबर्स भी है, बहुत अच्छी न्यूट्रिशनल वैल्यू देता है और आपको हेल्थ को सस्टेन करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और कैल्शियम और प्रोटीन का ये एक नेचुरल सोर्स है, तो there is no need to take non veg, आप कटहल खा सकते हैं। There is no need to take the other things यदि आपको वो इरीटेट करती है, परेशान करती है। Thank you very much and take care yourself.